हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए देख लेते हैं आज के लिए क्या गाइडेंस है आपके लिए। तो आपके सामने यहाँ पे दो तस्वीरें दिखाई दे रही हैं। आपको जो तस्वीर अच्छी लग रही है वो तस्वीर चुन लीजिए। आंखें बंद कीजिए, प्रार्थना कीजिए ईश्वर से, जो भी कुछ आपके मन में चल रहा है उस हिसाब से आप कार्ड को चुन लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे कि आपके लिए क्या गाइडेंस है, क्या सलाह है। जिस भी शक्ति पे आप विश्वास करते हैं, जिनकी भी पूजा करते हैं, समझ लीजिएगा ये जवाब आपको वहीं से मिला है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम देखते हैं हमें क्या पता चलता है आपके लिए। वाह, कार्ड्स बहुत अच्छा आपके अभी तो फ़िलहाल मुझे दिख रहे हैं। और देखिए दो तारीख, चार तारीख, फरवरी, अप्रैल। देखिए एक चीज़ मुझे दिख रही है आपके कार्ड्स में, जो आपको तो दिख रही होगी, यहाँ पे थोड़ी लाइट पड़ रही है। चलिए हम बताते हैं आपके कार्ड्स में। देखिए ऐसा लग रहा है ना कि आप कुछ सोच रहे हैं, कुछ करना चाह रहे हैं, लेकिन आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं उस, उस चीज़ को लेके, आप कर नहीं पा रहे, एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। और आपके अंदर एक बहुत डर भी है कि शायद ये काम में रुकावटें आए, शायद हो सकता है आपके लाइफ में ऐसे बहुत सारे लोगों की कमी नहीं है जो आपसे जलते हैं, तो आपके दुश्मन बैठे हुए हैं। ये है कि मतलब आपको थोड़ा सा डर भी है कि अगर मैं उस काम को करूँ तो कहीं ऐसा ना हो कि लोग सब विरोध करें। अब ये आप देखिएगा ऐसा क्या आप सोच रहे हैं कि आपके लिए ये है, आप लाइफ में एक्शन नहीं ले पा रहे। देखिए कुछ लोग के लिए यहाँ पर्सनल लाइफ से जुड़ा हुआ मुझे दिख रहा है कि हो सकता है कि आप किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, आप चाहते हैं उन्हें अपना लाइफ पार्टनर चुनना, लेकिन किसी वजह से आप रुके हुए हैं, आप डर रहे हैं। डर आपको आपकी फैमिली से में किसी का है, ठीक है। कुछ लोगों के लिए शायद आपके पार्टनर की फैमिली में कुछ ऐसे लोग हैं जो शायद आपको एक्सेप्ट ना करें। तो यही सारी चीज़ें यहाँ पे एक्शन नहीं ले पा रहे हैं आप और सोच बहुत रहे हैं। और ये जो सोच है ना, मुझे लग रहा है कि ये ज़्यादा हो गया, मतलब ओवर थिंकिंग जो हम कहते हैं, हद से ज़्यादा सोचना, हद से ज़्यादा आप सोच रहे हैं। देखिए इतना ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। देखिए ज़्यादा सोचने से क्या हो रहा है ना कि आप थोड़ा सा नेगेटिव एनर्जी में चले जा रहे हैं, जहाँ पे एक होता है कि इंसान बस सोचने में काफ़ी वक्त अपना ले जाता है। तो अगर ऐसी सिचुएशन में आपको नहीं पड़ना है जहाँ पे आपका टाइम वेस्ट हो, तो इससे अच्छा है कि आप एक्शन लें, उसका जो भी रिज़ल्ट होता है उसको एक्सेप्ट करें और लाइफ में आगे बढ़ें। बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। देखिए अच्छा बुरा आपके हाथ में नहीं है, आप अच्छा कर्म कीजिए, उसका क्या रिज़ल्ट मिलता है वो आप ईश्वर पे सौंप दीजिए। ये सोचिएगा कि जो भी रिज़ल्ट है वो ईश्वर की ही मतलब मर्ज़ी से है। तो इससे क्या होगा ना कि आपका जो वक्त अभी जा रहा है इन सब चीज़ों को सोचने में, ओवर थिंकिंग करने से, इससे बहुत सारी प्रॉब्लम भी क्रिएट हो रही होगी। आपको थोड़ा सा हो सकता है नींद की समस्या आ रही हो, आप बहुत ज़्यादा इस समय परेशान रह रहे हैं और बहुत ज़्यादा आप तनाव में रह रहे हैं, ये वजह है। तो ये पर्सनल लाइफ से जुड़ा हुआ भी हो सकता है और बहुत सारे लोग के लिए करियर से जुड़ा हुआ भी हो सकता है। हो सकता है कि आप किसी के साथ पार्टनरशिप करना चाह रहे हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, लेकिन आप अपनी तरफ से पूरी तरीके से कंफर्म नहीं हो पा रहे हैं कि वो आपके लिए सही है नहीं सही है। कोई काम आप कर रहे हैं लेकिन कुछ चीज़ों को आप अभी मतलब ऐसा है ना कि उसको खुल के नहीं कर पा रहे हैं, आप कुछ सोच रहे हैं, आपको ऐसा लग रहा है कहीं ऐसा ना हो कि गलत हो जाए। तो जब तक आप करेंगे नहीं आपको उसका रिज़ल्ट पता नहीं चलेगा। करना है वो आपको, क्योंकि आप बहुत से ज़्यादा उस चीज़ को लेके परेशान हैं और वो आपकी लाइफ की बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये बहुत सारे लोगों के साथ करियर के लिए भी हो सकता है और बहुत सारे लोगों के लिए पर्सनल लाइफ भी दिख रहा है। दो तारीख, सात तारीख, चार तारीख, ठीक है, छः तारीख दिख रहा है, फरवरी, अप्रैल, जुलाई, ठीक है, ये महीने हैं। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ से मैच करते हैं, आपके डेट ऑफ के महीने से मैच करते हैं, तो ये बिल्कुल आपके रीडिंग है। और अगर सिचुएशन ऐसी है तो बिल्कुल इसको मानिएगा। जो चीज़ें मैंने आपसे बताई हैं अभी कि कर लीजिए, आप जो भी काम करना चाहते हैं कर लीजिए, जो भी एक्शन लेना चाहते हैं ले लीजिए, क्योंकि बहुत सारा वक्त आपने अब तक इस चीज़ को दे दिया है, अब उसका आपको रिज़ल्ट चाहिए तो आप उस काम को कर लीजिए। अगर आप ब्रेकअप करने का सोच रहे हैं तो सही है, आपकी इच्छा के साथ करके देखिए, शायद आपकी लाइफ के लिए अच्छा हो, ठीक है। अगर आप रिलेशनशिप में आगे बढ़ने का सोच रहे हैं तो बढ़ जाइए। अपने पर्सन, जो आपके पर्सनल हैं, मतलब आपके जो पार्टनर हैं, अगर वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा तो आप खुद कह दीजिए, ठीक है, कि आप उनको लाइफ पार्टनर देखते हैं, उसके बाद जो भी रिजल्ट होगा उसको एक्सेप्ट करके लाइफ में आगे बढ़ जाइएगा। करियर अगर आप चुनना चाहते हैं तो देखिए आप चुन लीजिए, डिसाइड कर लीजिए अपनी जितनी भी आपकी क्षमता उस हिसाब से। बिजनेस आप करना चाह रहे हैं, पार्टनरशिप में आप चाह रहे हैं कि कंफ्यूजन है तो क्लियर कर लीजिए कि आपको किस में खुशी मिलती है, उस पर्सन पे आपको विश्वास है या नहीं है। अगर विश्वास नहीं है तो बिल्कुल पीछे हट जाइए। अगर विश्वास आपको है उस पर्सन की कि हाँ वो इंसान अच्छा है तो पार्टनरशिप कर लीजिए उनके साथ। ये सारी चीज़ें हैं। मेरा कहने का यही मतलब है, एक्शन आप ले लीजिए, ओवर थिंकिंग करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी रिजल्ट होगा ईश्वर की दया से उसको मान लीजिएगा कि हाँ ईश्वर की कृपा से हमको अच्छा बुरा जो भी रिजल्ट मिला है उनकी तरफ से मिला है, अब जो भी इसमें सीख है मैं सीख लूँगा और लाइफ में आगे बढ़ूँगा। देखिए यहाँ पे मैं गा गी का थोड़ा सा मतलब ये मत समझ लीजिएगा कि केवल मैंने फीमेल के या मेल के लिए निकाल दिया है, आप अपने हिसाब से इसको कनेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप फीमेल हैं तो क्या होगा और अगर मेल है तो क्या होगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आज की गाइडेंस आपको पसंद आई होगी। तो जिस भी शक्ति पे आपको भरोसा है ना, ये सोचिएगा कि ये जो गाइडेंस है ना आपको वहीं से मिल रही है, ठीक है। हर रात नौ बजे ज़रूर देखिएगा।
आइए देखते हैं जिन लोगों ने भी कार्ड नंबर दो यानी तस्वीर नंबर दो या नंबर दो आपने चुन लिया आज की रीडिंग के लिए, आज की गाइडेंस के लिए, तो हमें क्या पता चलता है कि आपके लाइफ में क्या चल रहा है और आपको क्या सलाह सही रहेगी आज के लिए। तो ये सारे वीडियो जो होंगे ना सब टाइमलेस होंगे। जब भी आप किसी परेशानी में फंसे ना और आपके मन में यस और नो जैसी आ जाए कि करें क्या ना करें, सही है गलत है, तो इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। चाहे जो भी वीडियो उठा के आप देख लेंगे, अगर सच्चे मन से आप प्रार्थना करके देखेंगे ना तो यकीन मानिए आपको आंसर ज़रूर मिलेगा। ठीक है, गारंटी के साथ है कि आपको आंसर मिल जाएगा। विश्वास के साथ ही सब कुछ है इसमें, आपको विश्वास है तो आंसर है, नहीं है तो नहीं। आइए देखते हैं क्या गाइडेंस है। देखिए क्या है ना, मुझे जैसे आपके कार्ड्स दिख रहे हैं ना, बहुत ही अच्छे कार्ड हैं आपके, लेकिन मुझे एक समस्या दिख रही है आपके लाइफ में। समस्या ये दिख रही है ना कि आपके सामने तो खुशियाँ हैं, आप जानते हैं कि आप चाहें तो एक पल में ही अपने जीवन को एक अच्छे खुशहाल रास्ते पे ले जा सकते हैं। ज़रूरत यहाँ पर डिसीजन की है। आप फंसे हुए हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। आपको किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा लगाव हो चुका है। हो सकता है कि कोई चीज़ आपके लाइफ में है काफ़ी समय से है और वो चीज़ आपके लिए अच्छी भी नहीं है, लेकिन फिर भी आप उस चीज़ से जुड़े हुए हैं, आप उसे छोड़ना नहीं चाहते हैं। आप उसे बहुत ज़्यादा, एक कहते हैं ना कि भावना, एक हमारी भावनाएं जुड़ जाती हैं उस चीज़ से। ऐसी अटैचमेंट है कि आप चाहते तो हैं, आप ये भी जानते हैं कि आपको ये चीज़ नुकसान दे रही है, अब इसमें आपका कोई फ्यूचर नहीं है, इसमें कुछ भी गुड नहीं है, लेकिन आप फिर भी चाहते नहीं मुझे ये चीज़ चाहिए। और मुझे बहुत सारे लोग के साथ ये लग रहा है ना कि ये जो भी चीज़ है ये कार्मिक है और पास्ट लाइफ कनेक्शन है। अगर आप किसी रिलेशनशिप को लेके हैं इस तरीके से जो मैंने आपको बताया, तो मुझे लग रहा है ना कि ये कार्मिक था आपका रिश्ता और ये एक सर्कल पूरा हो चुका है इस रिलेशनशिप का। शायद हो सकता है, आप बहुत सारे लोग सोचेंगे कि मैं आपको बहुत नेगेटिव बता रही हूँ, आपको पॉजिटिव चाहिए। देखिए मुझे लग भी यही रहा है ना कि आप एक ऐसे इंसान हैं, आपको अच्छे से पता है कि क्या आपकी लाइफ के लिए सही है, क्या गलत है, और आप जिस भी रिश्ते में हैं उसका क्या फ्यूचर है। हो सकता है बहुत सारे लोग किसी ऐसे इंसान के साथ रिश्ते में हैं, शायद आप उनकी शादी हो चुकी है, इंगेजमेंट हो चुकी है, या फिर कुछ ऐसा हो चुका है जिससे आपको ये यकीन हो चुका है कि कुछ भी हो जाए अब वो पर्सन आपके पास वापस लौट के नहीं आने वाला है, लेकिन फिर भी आप उसको पकड़ के बैठे हुए हैं। ठीक है, उदाहरण के तौर पर अगर मैं आपको कहूँ कि अगर एक आप, आपने एक पौधा लगाया और कुछ समय बाद आपने उसमें सब कुछ दिया, पानी दिया, खाद दिया, सब कुछ दिया, लेकिन कुछ ऐसा हो जाता है कि वो पौधा सूख जाता, नहीं पकड़ता है, कहते हैं ना पौधा मर गया, उसको जीवित करने का फिर कोई उपाय नहीं होता।
वो एक तरीके से वो रिलेशनशिप आप समझ लीजिए कि अब फिर से उसमें आप कुछ भी डाल लेंगे, आपको भी पता रहेगा कि नहीं कुछ करके मैं उसको ठीक कर लूँगा, लेकिन आपका मन बता रहा होता है कि नहीं उसमें कुछ नहीं हो सकता। तो अगर आप किसी ऐसे रिश्ते में हैं जिनकी पर्सन की शादी हो चुकी है, एंगेजमेंट हो चुकी है, या तो उन्होंने आपको साफ तौर पे कह दिया है कि बस अब ख़त्म सब कुछ, अब आगे हम कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं, फिर भी आप इतना ज़्यादा उस पर्सन से अटैच थे कि आप उसको छोड़ नहीं पा रहे हैं। तो मुझे बहुत सारे लोग के लिए तो यही लग रहा है कि ये जो भी समस्या आपकी है, आपको गाइडेंस की ज़रूरत अभी अगर एंजल्स देना चाह रहे हैं, आपके ईश्वर देना चाह रहे हैं, आपकी जिस भी शक्ति पे आप भरोसा करते हैं, ठीक है, जिसको भी आपने प्रार्थना में याद किया, वो इंसान अगर मतलब कहीं से भी अगर आपको आंसर चाहिए था ना, मान लीजिए जो भी प्रार्थना आपने की थी ना, सबसे स्टार्टिंग में आपको बता देती हूँ कि आप उन प्रार्थना में उन्हीं का नाम लीजिएगा जिसको आप मानते हैं, ठीक है, और एंजल्स को मानते हैं। देखिए सबको मानना अच्छी बात है, ऐसा कुछ नहीं है कि आप किसी एक कैटेगरी को चुन लीजिए आप उन्हीं को मानिए, लेकिन एक होता है ना, हर इंसान का होता है कि मुझे इन पे भी ज़्यादा विश्वास है। विश्वास तो हर इंसान चीज़ पे होता है, हर देवी देवताओं पे होता है, लेकिन ये होता है ना कि हम तो इनकी आराधना ज़्यादा करते हैं, हमें मन लगता है, ठीक है। महाकाल के कुछ भक्त होते हैं, कहते हैं हम महाकाल के परम भक्त हैं। तो उसी तरीके से आप जब भी प्रार्थना किया कीजिए कार्ड्स को चुनने की, तो उन्हीं को आप बुलाया कीजिए जो आप, जिनकी आप बहुत ज़्यादा प्रार्थना करते हैं, जिन पे आपको बहुत ज़्यादा विश्वास होता है। तो आप प्रार्थना में जिनका भी नाम लिए, समझ लीजिएगा कि ये आंसर उन्हीं की तरफ से है आपको। कि देखिए अगर आपका मन बता रहा है ना, आपका दिमाग बता रहा है, आपकी आत्मा आपको बता रही है कि अब यहाँ कुछ नहीं है, तो उस जगह से आप हट जाइए, उस रिश्ते से हट जाइए, उस जो भी चीज़ को आप पकड़ के बैठे हुए हैं उससे हट जाइए। आपके लाइफ में बहुत सारी खुशियाँ हैं, बहुत अच्छा समय आपके लिए जीवन में, आपकी लाइफ में जो कहते हैं ना भाग्य में लिखा हुआ है, तो वो सब कुछ लिखा है आपको। लेकिन आप जब खुद नहीं हटना चाहेंगे उस चीज़ से तो कुछ नहीं किया जा सकता है ना। इंसान को खुद से समझना पड़ता है कि नहीं अब चलिए मूव ऑन करते हैं। तो मूव ऑन के लिए कार्ड हैं ये सारे, बहुत ज़्यादा जुड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप बंधे हुए हैं किसी चीज़ से तो आप वो जंजीरों को तोड़िए और वहाँ से निकल जाइए। मुझे पता है कहना जितना आसान है करना उतना आसान नहीं होता है, लेकिन अब आपकी समस्या है, आपको खुद को ही उससे बाहर निकालना, कोई निकालने नहीं आएगा। हम सलाह दे सकते हैं बस आपको, अगर आप चाहते हैं कि आपकी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएं, आप भी इस जीवन को जिएँ, ठीक है। जब धरती पे आए तो जीवन जी के जाएँ ना, तो वही चीज़ है। अगर आप भी चाहते हैं कि खुशियों की तरफ आप भी जाएँ, आप खुशियाँ आएँ आपके जीवन में, तो डिसीजन ले लीजिए। जो भी सिचुएशन है और समझ लीजिएगा, उसे विचार कर लीजिएगा, आपको भी पता है कि उसका, उसका क्या डिसीजन हो सकता है, तो ले लीजिएगा। तो ये बहुत सारे लोग के साथ तो मुझे लग रहा था कि आपकी पर्सनल लाइफ से जुड़ा हुआ आंसर है। एक सर्कल था जो आपकी लाइफ का पूरा हो चुका है और आप लाइफ एक नया मोड़ लेने वाली है आपकी, एक नया एक टर्न जिसे हम कहते हैं, मान लीजिए एक चक्र है वो घूम चुका है अब पूरी तरीके से, एक न्यू स्टार्ट आपकी लाइफ का है, जिस, जिसमें क्या है ना कि आपकी ज़िंदगी खुद वेट कर रही है कि आप डिसीजन ले लें तो कुछ नया हो आपकी लाइफ में।
ठीक है, तो अब डिसीजन आपके ऊपर है कि आप क्या सोच रहे हैं। उम्मीद करते हैं आज की गाइडेंस आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट करके भी बताइएगा। अभी मैंने नया स्टार्ट किया है, रोज़ रात में आपको ये नौ बजे मिल जाएगा। अगर आपको पसंद आया तो कंटिन्यू होता रहेगा, और अगर नहीं पसंद आया तो कोई बात नहीं, सुबह का संदेश तो आपको पसंद आता ही है, वो भी देखा करिए। डेली सुबह छः बजे आपको मिल जाता है। जब भी सुबह उठ के कितने बजे भी उठिए आप, ये आपके ऊपर है कि आप कितने बजे उठते हैं, लेकिन देख ज़रूर लिया कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye friends.